नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, पूरे 90 सालों के बाद 3 जुलाई 2023 दिन सोमवार को दिखेगा आषाढ़ गुरु पूर्णिमा का चांद। इन चार राशि वालों की लगेंगी लॉटरी। जी हां दोस्तों, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से पूरे 90 सालों के बाद 3 जुलाई 2023 दिन सोमवार को आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन बन रहे दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में अब राशियों में से चार राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। इन चार राशि वालों की इस दिन यानी आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन लॉटरी लगने वाली है, किस्मत चमकने वाली है इन चार राशि वालों की। दोस्तों, खुद धन की देवी मां लक्ष्मी अब इन चार राशि वालों के घर इस दिन यानी आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन पधार रही है, जिससे अब इन चार राशि वालों की जीवन की सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और अब इन चार राशि वालों के जीवन में आने वाली हैं मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन चार वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, वे चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी हैं जिनकी 3 जुलाई 2023 दिन सोमवार को आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग बनने से लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि वाले धन से मालामाल होने वाली है। कोई भी इन चार राशि वालों को इस दिन यानी आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन मालामाल होने से नहीं रोक सकता, करोड़पति बनने से नहीं रोक सकते। यूं कहे इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन चार राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो को अगर शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, मां लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट्स बॉक्स लक्ष्मी अवश्य लिखें, जिससे मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आषाढ़ महीना की पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा कहते हैं। दोस्तों, इस दिन गुरु की पूजा की जाती है। साधारण भाषा में गुरु वह मनुष्य है जो ज्ञान की गंगा बहाते हैं और हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाते हैं। पूरे भारत में यह पर्व बड़ी श्रद्धा के साथ मनाया जाता है। दोस्तों, आपको बता दें, इस दिन आप पवित्र नदी में स्नान जरूर करें। यदि गंगा नदी पवित्र नदी में स्नान करना संभव ना हो सके तो घर पर ही नहाने वाले पानी में गंगाजल की कुछ बूंदें डालकर स्नान जरूर करें। गंगा स्नान स्नान आदि जब आप करते रहें उस समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का आपको मन ही मन उच्चारण करना है। इससे भगवान विष्णु जी प्रसन्न हो जाते हैं और स्नान आदि।
से नित्य कर्मों को करके उत्तम और शुद्ध वस्त्र धारण करने चाहिए। आपको फिर अपने गुरु के चित्र को सुगंधित फूल या माला चढ़ाकर अपने गुरु के पास चढ़ाना चाहिए। उन्हें ऊंचे सूचित आसन पर आपको बैठाना चाहिए, पुष्पमाला पहनाना चाहिए। इसके वस्त्र, फूल, फल, माला, अर्पण आदि कुछ दक्षिणा यथा सामर्थ्य धन के रूप में भेंट करके उनका आशीर्वाद आपको लेना चाहिए। भगवान विष्णु जी और धन की देवी माता लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा अर्चना भी इस दिन करनी चाहिए। उनकी आरती करें, गुरु के मंत्रों का जाप करें। आप भगवान विष्णु जी प्रसन्न हो जाते हैं, गुरु का आशीर्वाद आपको मिल जाता है। गुरु पूर्णिमा का यह पवित्र पर्व पूरे भारतवर्ष में धूमधाम से मनाया जाता है। दोस्तों, भरपूर लाभ उठाना आप इस पर्व का। इस दिन गुरु ही नहीं अपितु परिवार में जो भी आपसे बड़ा है, अर्थात माता, पिता, भाई, बहन आदि को भी गुरुतुल्य समझना चाहिए। गुरु की कृपा से ही विद्यार्थी को विद्या आती है। गुरु का आशीर्वाद ही प्राणी मात्र के लिए कल्याणकारी है, ज्ञानवर्धक और मंगल करने वाला होता है। संसार की संपूर्ण विद्यालय गुरु की कृपा से ही प्राप्त होती है। इस दिन गुरु के मंत्र प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा दिन होता है। गुरु पूर्णिमा का दिन, इस दिन की यथासंभव आपको सेवा जरूर करनी चाहिए, बहुत लाभ मिलता है। और इस पर्व पर आपको अपनी यथाशक्ति के अनुसार, सामर्थ्य के अनुसार दान धर्म के कार्य जरूर करनी चाहिए, जितना आपसे बने, जैसा आपसे बने। दोस्तों, जब आप ऐसा करते हैं तो समझ लेना भगवान विष्णु जी स्वयं गुरु की कृपा आपको प्राप्त हो जाएगी। माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती है और जीवन से भक्तों के समस्त कष्टों को दूर कर देते हैं। दोस्तों, साथ ही आपको बता दें, इस दिन यानी आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग बनने से, गुरु पुष्प अमृत योग बनने से यह पूर्णिमा आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाली है। गुरु पूर्णिमा, जी हाँ दोस्तों, बारह राशियों में से चार राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं वे कौन-कौन सी खुशनसीब और भाग्यशाली चार राशियां हैं जिन पर आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन स्वयं भगवान विष्णु जी और धन की देव माता लक्ष्मी की कृपा होने वाली है। ये चार राशि वाले धन से मालामाल होंगे। स्वयं विधाता भी इन चार राशि वालों को मालामाल होने से, करोड़पति बनने से नहीं रोक सकते। आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं, मां लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। सनातन धर्म के शास्त्र और पुराणों में वर्णित है कि यदि किसी पर धन की देवी मां लक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके घर कभी धन और वैभव की नहीं होती। लेकिन क्या आप इस बात से परिचित हैं कि मां लक्ष्मी का स्वभाव बेहद चंचल माना जाता है? ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी महालक्ष्मी एक जगह टिककर नहीं रह पाती।
यही वजह है कि मनुष्य के जीवन में धन संबंधी उतार चढ़ाव हमेशा आते ही रहते हैं। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं, जिससे माँ खुश होकर मनुष्य को मालामाल बनाती है। जी हाँ दोस्तों, आज के समय में व्यक्ति को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। का सबसे पहला कारण आर्थिक तंगी है। इसके अतिरिक्त मनुष्य के जीवन में ऐसे उतार चढ़ाव ग्रहों की चाल से भी निरंतर होते रहते हैं, इसलिए मनुष्य हमेशा से ही भविष्य को लेकर काफी उत्सुक रहते हैं। इसी क्रम में इस बार अब विशेष महासंयोग बन रहा है, जिसमें मां लक्ष्मी अब बारह राशियों में से चार राशियों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है और इन पर अपनी कृपा बरसाने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जैसा कि हमने बताया है कि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है। इनकी चाल से सीधा हमारे सामान्य जीवन पर असर पड़ता है। कभी कोई ग्रह किसी राशि के लिए खुशियां लेकर आता है तो कभी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। इसी क्रम में इस बार की महासंयोग से मां लक्ष्मी इन चारों राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। यूं कहें कि इन चार राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा संयोग जीवन में कभी-कभी ही आता है, जिसमें मां लक्ष्मी स्वयं चार राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब इन चार राशि वालों के जीवन में मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जिन चार राशियों पर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा होने वाली है, उन चार और भाग्यशाली राशियों में से पहली राशि है कन्या राशि। जी हाँ दोस्तों, कन्या राशि वालों को बता दें कि महालक्ष्मी के आशीर्वाद से आप लोगों के जीवन में अब बड़ा परिवर्तन वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए अब समय अत्यंत शुभ रहने वाला है और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आप बहुत अधिक धन लाभ प्राप्त करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, धन संबंधित अनेक प्रकार के लाभ आपको अब प्राप्त होने वाले हैं। धन प्राप्ति की अनेकों अवसर कन्या राशि वालों अब आपको मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से प्राप्त होने वाले हैं। मां लक्ष्मी स्वयं आपके घर पधारने वाली है और आपकी झोली अब खुशियों से भरने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप हर कठिनाइयों का सामना कर सकेंगे और आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपका जीवन सुखमय बनेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। साथ ही साथ जो लोग जॉब करते हैं उन्हें जॉब से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है।
कन्या राशि वालों कहना गलत नहीं होगा, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में खुशियों का भंडार आने वाला है। आप जीवन अब मां लक्ष्मी खुशियों से भरने वाली है। आपके जीवन में अब आपको अनेक प्रकार के लाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह राशि है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि वालों को बता दें कि आपकी कुंडली में जबरदस्त महालक्ष्मी योग बन रहा है। यह संयोग कभी-कभी ही बनता है। जी हाँ दोस्तों, जिसके कारण आपके लिए महालक्ष्मी के आशीर्वाद से समय अब बहुत ही उत्तम रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप जल्दी ही किसी मनुष्य से मुलाकात करेंगे जो आपके जीवन की दशा को ही बदल कर रख देगा। जी हाँ दोस्तों, अब आपके जीवन में सुख सुविधाओं की कोई कमी नहीं रहेगी। आपकी किस्मत में अब माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से ऐसा बदलाव आएगा कि आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि वालों, आप व्यापार में देखेंगे कि आपको व्यापार में लाभ मिलने वाला। जो लोग व्यापार करते हैं उनका व्यापार दिन दोगुना रात चौगुना तरक्की करेगा। आपको जगह से ही अब लाभ ही लाभ मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग जॉब करते हैं या जॉब की तलाश में हैं, उनकी मनचाही इच्छा पूरी होगी, उन्हें मनचाहा जॉब मिलेगी। और साथ ही साथ जॉब जो लोग करते हैं उनको जॉब में प्रमोशन, वेतन वृद्धि के भी योग है। मेष राशि वालों, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उनको मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से संतान प्राप्ति का सुख मिलने वाला है। कहना गलत नहीं होगा, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से मेष राशि वालों को अब आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आने वाली है। अब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। मां लक्ष्मी स्वयं आपकी झोली खुशियों से भरने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वे राशि एक कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दे कि महालक्ष्मी अब आपके ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। आप ऊपर मां लक्ष्मी की जबरदस्त कृपा बन रही है, जिसकी वजह से आपके घर में सुख समृद्धि आएगी और पैसा बढ़ेगा। अधिक धन लाभ अब आपको होने वाला है। कुंभ राशि वालों, आप कोई शीघ्र ही नया काम शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपके घर परिवार में शांति बनी रहेगी।
और आपको बता दें, कुंभ राशि वालों जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा मिलने वाला, उनका व्यापार दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर जॉब या फिर पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं तो वे सपना इनका शीघ्र ही पूरा होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी कार्य में अब वो बहुत आसान तरीके से पूर्ण होने वाले हैं। जो कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य आपके सफलतापूर्वक पूरी होंगी। आपको हर जगह से ही अब कुंभ राशि वालों लाभ ही लाभ मिलने वाला है। लक्ष्मी की जबरदस्त कृपा आपके ऊपर बन रही है। यूं कहें कि आपकी शीघ्र ही अब लॉटरी लगने वाली है। कुंभ राशि वालों लक्ष्मी के आशीर्वाद से ही अब आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ प्राप्ति के योग हैं और आपके जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला है, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा और आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वे राशि है तुला राशि। जी हाँ दोस्तों, तुला राशि वालों को बता दें कि मां लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही, जिससे आपको बहुत ज्यादा आर्थिक लाभ होगा और इसके साथ ही पूर्व में की गई आपकी मेहनत का परिणाम अब आपके सामने आएगा। व्यवसाय में आपकी योग्यता का प्रदर्शन अब सभी लोग देखेंगे। तुला राशि वालों, अब आप देखेंगे कि आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, महालक्ष्मी आपके जीवन में अब ऐसा परिवर्तन लाने वाली है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। आपका व्यापार दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपको मित्रों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। लक्ष्मी योग के कारण जबरदस्त कमाई के अब आपको अवसर मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ तुला राशि वालों अब आपको प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना इनकी अवश्य ही सफल होगी। साथ ही जो लोग संतान प्राप्ति के एक सुख हैं, उन पर संतान प्राप्ति का सुख मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा। तुला राशि वालों, अब हम महालक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको हर जगह से लाभ ही लाभ मिलेगा। जॉब करने वालों को जॉब में पदोन्नति और वेतन वृद्धि के योग हैं। जो लोग जॉब की तलाश में हैं, उन्हें मनचाही जॉब प्राप्त होने वाली है। कहना गलत नहीं होगा। तुला राशि वालों, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपकी सभी इच्छाएं अब पूर्ण होंगी और समय आपके लिए पूर्णतः अब पक्ष में रहेगा। जी हाँ, ये थी चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां जो कि मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब धन से मालामाल होने वाली है। यूं कहें कि इन चार राशि वालों को करोड़ों का धन मिलने वाला है। ये चार राशि वाले अब धन से।
मालामाल होने वाले हैं। इन चार राशि वालों को मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से इनके जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होगी, जिससे इन चार राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।